कि Semiconductor का जो कान्सिफिकेशन है Semiconductor का क्लासिफिकेशन जो सेमी आ देखिये ये हैं कि Semiconductor ये दो दो प्रकार का होता है Semiconductor एक होता है Elemental Elemental अदूसरा जो होता है Compound Elemental का जो इग्यामपल है इसका इग्यामपल में जो आता है वो जर्मेनियम और सिलीकान आता है अब Compound जो होते हैं वो थ्री टाइप्स के हैं उन में से एक होता है इनारगाइनिक अये होता है अये होता है अपालिमर अर्गानिक पॉलिमर यह नी सेमी कंड़क्टर का जो क्लासिफिकेशन हुआ तो उसमें एक एलिमेंटल होता है और दूसरा कंपाउंड अब कंपाउंड में काउन काउन होता है इनार्गानिक इसमें होता है इन्डियम फासफाइड गैलियम अर्सेनाइड गैलियम अर्सेनाइड फासफाइड इन्डियम फासफाइड गैलियम अर्सेनाइड और गैलियम अर्सेनाइड फासफाइड और गैलियम अर्सेनाइड फासफाइड आर्गानिक में जो होता है एं इसका इग्यामपल इसका और्गानिक पालीमर तो इसका इग्यामपल है पाली पायरोल और पाली एनी लीन यह जनी सेमी कंड़क्टर में एलिमेंटल होते हैं तो एलिमेंटल में जर्मेनियम सिलीकान आता है कंपाउंड वाले में इन आर्गानिक है जो इलियम फास्वाइट गैलियमर से नाइट गैलियमर से नाइट फास्वाइट यह आते हैं और आर्गानिक सेमी कंड़क्टर में एंत्रासीन यह ज्यामपल ठीक है ना एंत्रासीन और इसमें एक होता है आर्गानिक पालीमर तो उस टाइप है ठीक वैसे जनरली आप लोग सलेवास में 12th क्लास फिजिक्स में 2012-23 के लिए जो सलेवास में है वो सिर्फ सेमिक एलिमेंटल एप से है सब कुछ ठीक है ना इसे एलिमेंटल जर्मेनियम सिलिकान से बाद में आपको यह अन टाइप पढ़ने को मिलेगा फिलाला में सार्ट में यह सेमिक एलिमेंटल टाइप बाई वता रहे थी थैंक यू